Hi guys, I am Vanshika Agrawal और आज हम पढ़ेंगे class third NCERT Hindi book का chapter bhalu ne kheli football. So let's start. सर्दियों का मौसम था, सुबह का वक्त था, चारों ओर कोहरा ही कोहरा। एक शेर का बच्चा सिमट कर गोल मटोल बना जामुन के पेड़ के नीचे सोया हुआ था। सो, इसमें इतना तो आप समझ ही गए होंगे कि ठंड का मौसम हो रहा था और सुबह का समय था और हर तरफ केवल कोहरा ही कोहरा था। कोहरा आपको पता होगा, जो ठंड में वाइट वाइट सा धुआं होता है ना, उसे हम कोहरा कहते हैं। और एक शेर का बच्चा गोल गोल सिमट कर जामुन के पेड़ के नीचे सो रहा था। आप यहाँ पिक्चर में भी देख सकते हैं। इधर भालू साहब सैर पर निकल आए थे, लेकिन पछता रहे थे। और जो भालू थे वो सैर पर तो निकल आए, लेकिन वो अफसोस कर रहे थे कि मैं क्यों आया। तभी उनकी नज़र जामुन के पेड़ के नीचे पड़ी। तभी उन्होंने जामुन के पेड़ के नीचे देखा, आंखें फैलाई, अक्ल दौड़ाई, आहा फुटबॉल। सोचा चलो इससे खेलकर कुछ गर्मी हासिल की जाए। तो उन्होंने फिर उससे खेलने की सोचा, क्योंकि उन्होंने शेर के बच्चे को फुटबॉल समझ लिया था। आओ देखा न ताओ देखा, भालू जी ने पैर से उछाल दिया शेर के बच्चे को। हड़बड़ी में शेर का बच्चा दहाड़ा और फिर पेड़ की एक डाल पकड़ ली। तो जो भालू थे उन्होंने ना इधर देखा ना उधर देखा और शेर के बच्चे को उछाल दिया। फिर शेर का बच्चा दहाड़ा और उसने पेड़ की डाल पकड़ ली, मगर डाल टूट गई। भालू साहब जल्दी ही मामला समझ गए, पछताए, लेकिन अगले ही पल दौड़कर फुर्ती से दोनों हाथ बढ़ाए और शेर के बच्चे को लपक लिया। सो अरे यह क्या, शेर का बच्चा फिर से उछालने के लिए कह रहा था। और अब जो शेर का बच्चा था उसको मज़ा आ रहा था, तो वो बोल रहा था कि और उछालो और उछालो। एक बार फिर भालू दादा ने उछाला, दो बार, तीन बार, फिर बार बार यही होने लगा। शेर के बच्चे को उछालने में मज़ा उछलने में मज़ा आ रहा था, परंतु भालू थककर परेशान हो गया था। ओह, किस आफत में आ फंसा। बारहवीं बार उछालते ही भालू ने घर की ओर दौड़ लगाई और गायब हो गया। अब की बार शेर का बच्चा धड़ाम से जमीन पर आ गया, डाल भी टूट गई। तभी माली वहां आया और शेर के बच्चे पर बरस बरस पड़ा। डाल तोड़ दी पेड़ की, लाओ हरजाना। शेर के बच्चे ने कहा, जरा ठीक तो हो लूं। माली से कहा ठीक, माली ने कहा ठीक है, मैं अभी आता हूँ। माली ने वहाँ माली के वहाँ से जाते ही शेर का बच्चा भी नौ दो ग्यारह हो, हो लिया। उसने सोचा जान बची तो लाखों पाए। सो, अब हम इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं कहानी से। शेर के बच्चे ने पेड़ की डाल क्यों पकड़ी? इसमें आपसे पूछ रहा है कि जो शेर का बच्चा था उसने पेड़ की पेड़ की डाल क्यों पकड़ी। इसमें आप लिखेंगे, नीचे गिरने के डर से शेर के बच्चे ने पेड़ की डाल पकड़ ली।
शेर का बच्चा क्यों दहाड़ा? डर के मारे शेर का बच्चा दहाड़ा। भालू साहब किस बात पर पछताए? भालू साहब शेर के बच्चे को गेंद समझकर उछालने पर पछताए। भालू ने क्यों कहा, आह, किस आफत में आ फंसा? क्योंकि भालू साहब शेर के बच्चे को उछालते उछालते थक गए थे। पहले क्या हुआ, फिर क्या क्या हुआ? सो यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें पहले क्या हुआ था और बाद में क्या क्या हुआ था। भालू ने शेर के बच्चे को उछाल दिया, शेर के बच्चे ने पेड़ की डाल पकड़ ली, भालू ने घर की ओर दौड़ लगाई, भालू साहब सैर को निकले। सो ये सबसे पहला पॉइंट है, आप यहाँ देख सकते हैं फोर्थ नंबर वाला जो पॉइंट है, भालू साहब सैर को निकले, ये तो फर्स्ट है। एंड नेक्स्ट है भालू ने शेर के बच्चे को उछाल दिया, फर्स्ट वाला, ये सेकंड है। एंड नेक्स्ट है हमारे पास सेकंड वाला, शेर के बच्चे ने पेड़ की डाल पकड़ ली, ये थर्ड है। एंड नेक्स्ट है हमारे पास भालू ने शेर के बच्चे को लपक कर पकड़ लिया। और अगला हमारे पास जो लास्ट बचा है वो है भालू ने घर की ओर दौड़ लगाई। क्या होता अगर भालू शेर के बच्चे को न पकड़ता? सो इसमें आप लिखेंगे शेर का बच्चा धड़ाम से नीचे गिर जाता, शेर का बच्चा नौ दो ग्यारह न होता तो मालिक उसकी छुट्टी कर देता, यानी मालिक उसको बहुत बरसता यानी और उनको पीटता भी। करके देखो। जब भालू ने शेर के बच्चे को उछाला वह दहाड़ा, उसके दहाड़ने की आवाज़ कैसी होगी बोलकर दिखाओ। ये आपकी एक क्लास एक्टिविटी है, आप चाहें तो इसे कर सकते हैं। नीचे लिखे कामों को कैसे करते हैं कक्षा में करके बताओ, ये भी क्लास एक्टिविटी है। शेर के बच्चे ने सुनाई आप बीती। शेर के बच्चे ने घर जाकर अपने माता पिता को अपनी कहानी सुनाई। उसने क्या क्या सुनाया होगा बताओ। इसमें आप लिख इसमें आप तो लिख सकते हैं, आपने पढ़ी है कहानी। खेल खेल में फुटबॉल को फुटबॉल क्यों कहते होंगे? क्योंकि जो फुटबॉल होती है वो पैरों से खेली जाती है और फुट का मतलब होता है पैर और बॉल का मतलब होता है गेंद। ऐसे खेलों के नाम बताओ जिनमें बॉल गेंद का इस्तेमाल करते हैं। सो, इसमें आपको बताना है कि ऐसे कौन कौन से गेम्स हैं जिनमें हम बॉल का इस्तेमाल करते हैं। पिट्ठू तो इसमें पहले से लिखा हुआ है और आप यहाँ लिखेंगे cricket, tennis and badminton, right. तुम्हारी समझ से ठंड से बचने के लिए शेर का बच्चा गोल मटोल सिमट कर बैठ गया था। तुम्हारे विचार से शेर का बच्चा ठंड में बचने के लिए और क्या क्या कर सकता था? इसमें आप लिख सकते हैं कि शेर का बच्चा अपनी गुफा में जा सकता था या फिर वो किसी झाड़ के पीछे छुप सकता था, उसमें गर्मी होती है ना, या फिर वो भी दौड़ लगा सकता था, दौड़ने से गर्मी आती है। उलट पुलट, सर्दियों का मौसम था, चारों ओर कोहरा ही कोहरा। गर्मियों का मौसम था, चारों ओर धूप ही धूप। उदाहरण के अनुसार शब्दों शब्दों को उलट कर देखो।
शेर का बच्चा फिर से उछालने को कह रहा था। सो इसका आप उल्टेंगे तो इसका होगा लपकना। शेर का बच्चा फिर से लपकने को कह रहा था। पेड़ की डाल पकड़ ली, पेड़ की डाल छोड़ दी। पिट्ठू को सितौलिया भी कहते हैं। ठंड से बचना। भालू ने ठंड से बचने के लिए फुटबॉल खेलने की बात सोची। तुम ठंड से बचने के लिए क्या क्या करती हो? राइट का निशान लगाओ। सो, इसमें आपको बताना है कि आप क्या क्या करते हैं जब सर्दियों से आपको बचना होता है। हम देखते हैं। दौड़ लगाती हो? नहीं, बहुत ठंड होती है, इसमें दौड़ कौन सकता है। गर्म कपड़े पहनकर घर में बैठती हो, ये ठीक है, गर्म कपड़े पहनकर घर में बैठते हैं, रज़ाई ओढ़ते हैं एंड आग तापते हैं। ठंडा पानी तो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए सर्दियों में, सर्दी हो जाती है। गर्म पानी से नहाते हैं, यस, गर्म गर्म चाय पीती हैं, यस, ये भी है। सो, यहाँ आपका चैप्टर फिनिश होता है। एंड अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.